किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Liquid Sulphur के बारे में। Liquid Sulphur का उपयोग हम अपनी फसलों में किस प्रकार से कर सकते हैं और कितनी मात्रा में कर सकते हैं, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। किसान भाइयों, अगर आप किसी भी प्रकार की खेती लगा रहे हैं तो उसमें सल्फर की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है और ख़ास तौर पर तिलहनी और दलहनी फसलों में सल्फर की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो अब आज इस वीडियो में हम सल्फर के महत्व के बारे में समझने वाले हैं और सल्फर का उपयोग हमें कैसे करना चाहिए इसके बारे में आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए। वीडियो शुरू करने से पहले जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे खास तौर पर मेरा निवेदन रहेगा कि सबसे पहले चैनल को नीचे आपको लाल अक्षर में एक सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में आए घंटे के निशान को दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको हमारे चैनल के माध्यम से इसी प्रकार की नई नई जानकारियाँ मिलती रहेगी। किसान भाइयों, आप बात करते हैं सल्फर के बारे में, तो सल्फर सबसे पहले मुख्य रूप से एक खाद और एक टॉनिक का काम करता है। इसके अलावा बात की जाए इसके बारे में तो किसान भाइयों, सल्फर एक एक प्रकार से फंगिसाइड और कीटनाशक का काम भी करता है। सल्फर के उपयोग की अगर बात की जाए तो सल्फर खास तौर पर तिलहनी और दलहनी फसलों में सबसे बड़ी भूमिका निभाता है और सल्फर के उपयोग से हम हमारी फसलों से काफ़ी अच्छी उपज ले सकते हैं। किसान भाइयों, सल्फर का उपयोग आप किसी भी प्रकार की फसल में कर सकते हैं और आप ख़ास तौर पर सब्जी वर्गीय फसलों में, फल वर्गीय फसलों में इसका उपयोग ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि सल्फर के उपयोग, सल्फर के फ़ायदे फसलों में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देते हैं। इसके अलावा सल्फर का अगर हम किसी भी फसल में उपयोग करते हैं तो उसके बीज, उसके फल की गुणवत्ता काफ़ी अच्छी बनती है और उसके फलों में, उसके फूलों में वजन निकलता है। इसके साथ साथ हमारी उपज में भी बढ़ोतरी होती है। किसान भाइयों, सल्फर एक प्रकार से एक टॉनिक का काम करता है, एक खाद का काम करता है और एक कीटनाशक का काम भी करता है। तो आप अगर सल्फर का उपयोग करते हैं तो आपको कई प्रकार से यह फ़ायदा देता है। किसान भाइयों, सल्फर जो लिक्विड फॉर्म में आता है, आप 20% जो सल्फर लिक्विड आता है उसका उपयोग अपनी फसलों पर कर सकते हैं। किसी भी कंपनी का आप मार्केट से खरीद सकते हैं, किसी भी प्रकार से आप स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर इसकी मात्रा की बात करें तो जब भी आप किसी भी फसल में इसका उपयोग कर रहे हैं तो आप इसकी मात्रा 500 सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से रखकर स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, सल्फर एक टॉनिक के साथ साथ एक कीटनाशक भी होता है जो हमारी फसलों में लगने वाले छोटे मोटे कीड़े मकोड़े और रस चूसक कीटों को काफ़ी हद तक मारने में कारगर साबित होता है। इसके अलावा फंगस पर भी कई हद तक इसका रिजल्ट देखा गया है। तो इसका हम टॉनिक के तौर पर भी उपयोग कर सकते हैं, कीटनाशक के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, सल्फर का फ़ायदा काफ़ी मिलता है और हमारी फसलों में हमें कम से कम एक बार सल्फर का उपयोग ज़रूर करना चाहिए ताकि हमारी फसलों से हम अच्छी पैदावार ले पाएँ। किसान भाइयों, इस वीडियो में बस इतनी ही जानकारी थी। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।